मैं बाबा साब का बहुत बड़ा भक्त रहा हूँ पूरे दिल्ली के अंदर सारे सरकारी स्कूलों में हमने बाबा साब की पढ़ाई कमपलसरी कर दी बच्चों को पढ़ा रहे हैं बाबा साब के जीवन के बारे में बाबा साब खुद तो खुब पढ़े और इतना पढ़ने के बाद उन्होंने अपने जीवन में ये अनुभव किया जब तक कोई भी बच्चे को अच्छी पढ़ाई नहीं मिलेगी तब तक उसका उठान नहीं हो सकता बच्चे का भी परिवार का भी और देश का भी देश भी तबी आगे बढ़ेगा जब गरीबों के और अमीरों के बच्चों को एक जैसी और अच्छी शिक्षा मिलेगी बाबा साब का सपना था कि हर बच्चे को इस देश में चाहे वो गरीब का बच्चा हो अमीर का बच्चा हो सबको अच्छी शिक्षा में जब हमारी सरकार बनी दिल्ली में पांच साल के अंदर हमने दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शांदार कर दिये बाई साब आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों के अंदर एक ही डेस्क पे जज का बच्चा, आयस अफसर का बच्चा और रिक्षे वाले का बच्चा एक ही डेस्क पे बैठे तो बाबा साब का सपना था कि हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए मैंने कसम खाई है मैं कई जगे बोल चुका कि बाबा साब का सपना मैं पूरा करूँगा इस देश के हर बच्चे को अच्छी से अच्छे श्क्षा दिलाटे रहे